अपवित्र पवित्रोवा सर्वावस्थान गतोपिवा यस्मरेद पुंडरी काक्षम सद्गुरु, गुरु पुजा में गुरु का आवाहन करने के लिए सोला भेंटें अर्पित करते हैं मैं सोच रहा था, सोला ही क्यों? क्या आप इस बारे में थोड़ा और बता सकते हैं? ये सोला अर्पन क्यों? ये… इसका एक खास गनित है आप में से कितने लोग साइन्स में इंट्रेस्ट रखते हैं? मुझा आश्चर हुआ? मैं गनित को आसान बनाना चाह रहा हूँ देखिए हम जन 21 आयामों की बात कर रहे हैं वो सभी इसलिए हैं क्योंकि अब तक 84 धमाके हुए हैं अब तक 84 स्रिष्टियां बनी हैं 21 ये वाली यहां चल रही है और ये अभी भी बन रही है ऐसा नहीं है कि कुछ बन चुका है ये इस तरह से नहीं है हर चीज अभी भी बनती जा रही है है न? आप जहां भी देखें क्या बनने की प्रक्रिया हर जगा सक्रिये है? ये सक्रियता से चालू है ऐसा नहीं होता है कि स्रिष्टी बन चुकी है स्रिष्टी बनती है अब भी बन रही है बनती जा रही है तो ये स्रिष्टी जो बन रही है जो इस समय बनती जा रही है ये एक है तो जो बचा वो बीस हुआ 21 नहीं 20 तो जब हम सोला अर्पन की बात करते हैं तो हम बीस और चार की बात कर रहे हैं उसमें से चार हटा रहे हैं इसलिए क्योंकि पहले चार लगभग इसके जितने ही वास्तविक हैं हम वो नहीं चड़ाते क्योंकि उन्हें चड़ाना मतलब एक दूसरी तरह की गुरु पूजा होती है जहां आप खुद को चड़ा देते हैं योग परंपरा में आप ऐसा नहीं करते तंत्र परंपरा में आप खुद को चड़ाते हैं तंत्रे किस तरह की चीज़े करते हैं कि अपने ही सिर काट दिया वो अपने हाथों में अपने ही सिर को ले जाकर देवी को और पित कर देते हैं असल में ऐसे लोग हैं जो ये कर सकते हैं बिना सिर के जाएंगे और भेट चड़ा देंगे अपना ही सिर तो अगर आप इन चार को चड़ाने की कोशिश करते हैं, तो एक तरह से आप अपने ही अस्तित्व की प्रक्रिया को चड़ा रहे होंगे आप ऐसा नहीं करना चाहते, आप गुरुओं के लिए इतने उदार नहीं होते ठीक है? आप वो चड़ाना चाहते हैं, जिससे आपकी खुद की खोशाली खत्रे में ना पड़े वो सब कुछ जो आप से परे है, चड़ाया जाए, पर इससे आपकी खोशाली खत्रे में ना पड़े इसलिए तो सोला, चुकि आप नहीं जानते कि ये सोला कहां है, क्या है, तो आप इन्हें उन चीजों के रूप में भेट करते हैं, जो आपके लिए कुछ माइने रखती हैं जैसे गुरु आए, तो आवाहनम, आप उनका स्वागत करते हैं, उन्हें एक आसन देते हैं, तो ये आसनम है, इस तरह से बाकी चीज़ें हैं इसलिए हमेशा गुरु पूजा पत्थर, हमें यहाँ भी एक बनाना चाहिए गुरु पूजा पत्थर, 16 कोने वाला पत्थर हुआ है अगर आप एक गुरु पूजा पत्थर को स्थापित कर उसके समीप एक अनुष्ठान करें यहाँ पर हम ये छोटा सा अनुष्ठान करते हैं इससे ज्यादा हम नहीं करते क्योंकि जैसा मैंने कहा अनुष्ठान एक समावेशी प्रक्रिया होती है एकदम समावेशी प्रक्रिया यहां बैटकर हर व्यक्ती इसे व्यक्तिगत तौर पर नहीं कर सकता ध्यान इस तरह हो सकता है आप यहां बैट सकते हैं अपने बगल में बैठे व्यक्ती की कोई फिक्र किये बिना आप ध्यान में बैट सकते हैं और आज की दुनिया में 21. सदी की दुनिया में जिस तरह के समाज में आप रह रहे हैं उसमें ध्यान प्रक्रिया, अनुष्ठान की प्रक्रिया से ज्यादा प्रासंगिक है क्योंकि आपका खुद का परिवार भी अनुष्ठान में शामिल नहीं होगा आप चार लोग नहीं ला सकते जो एक ही समय पर एक ही चीज करने के लिए एकठा हो अब ऐसा नहीं होता, है ना? हाँ या ना? नहीं, क्योंकि उन्हें लगता है कि उनका अपना स्वतंत्र मन है उसमें स्वतंत्रता वाली कोई बात नहीं है वो बस एक तरह का बंदर, एक तरह का मरकट मन है क्योंकि वो किसी एक चीज से आगे दूसरी नहीं देख सकते तो वो बस अपनी विशेशता बताते फिरते हैं इसलिए विशेश होना महत्वपूर्ण हो गया है नहीं तो, अगर आप जीवन के तरीके समझते हैं तो आप साफ तौर पर ये समझेंगे कि समावेशी होना निश्चिती जीने का ज्यादा बुद्धिमान तरीका है क्योंकि इसी तरीके से पूरा अस्तित्तो काम कर रहा है, है ना? हाँ? चाहे आप पसंद करें या नहीं अभी हम सांस ले रहे हैं और जो भी कर रहे हैं, सब कुछ एक समावेशी प्रक्रिया है कैसा नहीं है? अगर आप इसमें शामिल ना हो, तो आप घुट कर मर जाएंगे जिस भी तरह से आप इसे देखें जीवन की तरह बुन्यादी फिजिक्स की दृष्टी से एटॉमिक फिजिक्स की दृष्टी से या सांस को ही देखें अर्थ शास्तर की दृष्टी से भी ये एक समावेशी दुनिया है है की नहीं? हम? देखिए अभी, यहाँ पर जो कुल मिलाकर 200-200 लोग इस परिसर में मौजूद है एक ही किचन है शायद 6-8 लोग खाना पकाने के लिए समय दे रहे है मान लीजिए ये 200 लोग औस सतन एक परिवार में 4 लोग मानें तो आप लगभग 30 परिवार हैं 30? नहीं? और ज्यादा 100 माफ कीजिएगा लगभग 50-55 परिवार मान लीजिए 60 परिवार 60 परिवार अगर अभी ये अलग-अलग घरों में रहें यहां मैकमिन विले के पास या जहां भी तो आपको 60 चूले चाहिए बरतनों के 60 सेट, 60 किचन, 60 कैस सिलिंडर सबकुच साथ आर्थिक लिहाद से ये समझधारी वाला काम नहीं है इसके लिए आध्यात्मिक मार्ग में होना जरूरी नहीं है, लोग बस यूही साथ आ सकते हैं और व्यवस्ता कर सकते हैं मैं ये अच्छे से कर सकता हूँ, तुम वो कर सकते हो तो मिलकर करते हैं और जीवन बड़ा आसान हो जाएगा हर किसी को उनके किचिन में और बाहर हर वक्त काम में लगे रहनी की जरुरत नहीं है आप वहाँ जाएं और बिलकुल समय पर खाना तयार मिलेगा क्या ये बढ़िया नहीं होगा अगर आपके जिन्दगी में हर दिन ऐसा हो तो शायद हम कंजी से कुछ ज्यादा बना सकते हैं लेकिन नहीं क्योंकि हम विशिष्ट हैं तो हम ये नहीं कर सकते ये सबसे समझदारी वाला काम होगा पर हम नहीं करेंगे क्योंकि हम विशिष्ट रहना चाहते हैं विशिष्ट रहना मृत्यू की ओर बढ़ना है पर क्या करें हम उस विशिष्टा को भी विकास के लिए इस्तिमाल करना चाहते हैं तो ध्यान के प्रक्रियां सिर्फ इसी वज़य से आई और समावेशी प्रक्रिया के साथ समस्या ये है कि लोगों को एक खास निष्ठा और समर्पन के भाव में होना पड़ेगा नहीं तो आसानी से इसका दुरुप्योग होगा अनुष्ठान के साथ यही समस्या है कि जब तक ये खास निष्ठा भाव रखने वाले लोग न हो तो आसानी से इसका दुरुप्योग हो सकता है ध्यान का इतनी आसानी से दुरुप्योग नहीं हो सकता क्योंकि इसे आप कर रहे हैं कोई और आपको किसी खास तरह से प्रभावित नहीं कर सकता तो उस तरह से ये सुरक्षित है, पर ये सबसे अच्छा तरीका नहीं है अनुष्ठान जीवन के लिए बहुती आकर्शक और सुन्दर तरीका हो सकता है अगर आश्रम बढ़ता है और अगर यहां इस तरह के लोग हों जो प्रक्रिया के लिए पूरी तरह समर्पित हों तो हम बहतरीन अनुष्ठान कर सकते हैं वाकई आकर्शक और सुन्दर अनुष्ठान जहां जीवन अत्यंत सुन्दर बन जाएगा ना कि ऐसा यह अपनी तरह से अच्छा है पर चीजों को करने के लिए इससे भी सुन्दर तरीके हैं पर उसके लिए आपको एक विशेस तरका उल्लास और समावेशिता और एक दूसरे के साथ भागिदारी चाहिए तब ही यह करना संभव होगा जहां लोग एक दूसरे को बरदाश्ट नहीं कर पाते वहां आप अनुष्ठान नहीं करते